नमस्काश आपके छे बच गए हैं वक्त हो चुका है लोगतंत्र का इस वक्त आप मेरे साथ टाइम जान अभारत पर हैं मिरा नाम आंकित्यागी और हम आज लाइव जो आपके पास आ रहे हैं वो आ रहे हैं काशी विश्वनात कोरिडोर से गेट नमबर चार आप देखेंग पर आज एक बड़ा फैसला आया है देखिए अभी निच्तिरी आदारत में यानि कि वारानसी की जो डिस्ट्रिक्ट और सेशन कोट है उसमें जब फैसला आया था कि यहां पर अंदर जाएं यहां से अंदर जाएं और इस दिवार के साथ साथ अगर मैं आपको दिखाऊं यहां से थोड़ा सा तो वहां पर आंदर जाके यह बात हुई थी कि यहां पर विडियोग्राफी होनी चाहिए साक्ष जुटाने का जो एक कारिकरम था एविडेंस को कलेक करने का जो एक कारिकरम था वो शुरू करने की बात कही गई थी उसको लेकर पिछले कई दिनों से तरहा तरहा की बाते हो रही हैं तरहा तरहा की चर्चा हो रही हैं यहां पर मस्जिद के दो पक्षकार हैं उन्होंने पिछली दो बार में जब यहां पर जो कोट द्वारा चिनहित कमिशनर थे उनकी पूरी टीम थी वो सब यहां पहुँचे तो उनको रोका जबरदस पर अभी कोट में जो संग्यान लिया जा रहा है वो इस बात का संग्यान नहीं लिया जा रहा है कि यहां पर इस जमीन पर किसका अधिपत्य है बलकि इस बात की हो रही है कि यहां पर कम से कम एक साक्ष जुटाने का कारिकरम किया जाए तो आज कोट में बहुत एहम फैसला कि सर्वे भी जारी रहेगा एहम फैसलाइस बात को लेकर हुआ कि कोट कमिशनर के ओपर जो सवाल थे वो सवाल खारिज करे गए और सीधा-सीधा कहा गया कि 17 माई तक रिपोर्ट देनी होगी पूरा घटना क्रम कैसा रहा सुबे से इसकी लगतार रिपोर्टिंग आप टाइ ग्यान वापी मस्जिद में सर्वे टीम को अपना काम ना करने देना कोट से निक्त पदाधिकारियों का सर्याम विरोध करना शायद यही वो वज़ा थी जो वारानसी कोट में घ्यान वापी मस्जिद के दावे को कमजोर कर गई और मामला उल्टा पड़ गया वारानसी जिला अदालत के जज रवी दिवाकर ने जो आदेश दिया वो बिलकुल इस्पष्ट है कोट ने अपने आदेश में कहा सर्वे के लिए न्यूक एड़ोकेट कमिशनर अजय कुमार मिश्रा बने रहेंगे मुस्लिम पक्ष इन्हें हटाना चाहता था जिसे कोट ने मानने से इंकार कर दिया इसके साथ ही कोट ने कमिशनर अजय मिश्रा के अलावा विशाल कुमार सिह और अजय सिह को भी पोर्ट कमिशनर बनाया है यानि अब सर्वे के लिए तीन एड़ोकेट कमिशनर होंगे दो और एड़ोकेट कमिशनर न्यूक्त हुए है नीचे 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 और 17 तारीक तक एड़ोकेट कमिशन की रिपोर्ट माननी नियाला के समक्ष सम्मिट की जाएगी वरानसी कोट ने ग्यानवापी मस्जिद में सर्वे ना करने देने पर सख्त रुख अख्तियार कर लिया और प्रशासन को फटकार लगाते हुए आदेश दिया ग्यानवापी मस्जिद के रहसिमई तहखाने को खोला जाए अगर गेट की चाबी नहीं मिलती है तो ताले को तोड़ दिया जाए कोट ने कहा हर हाल में काररवाई की वीडियो ग्राफी की जाए यानि सर्वे की टीम को टहखाने के अंदर जाने से कोई नहीं रोग सकता वारानसी कोट ने प्रशासन के अधिकारियों की जिम्मेदारी भी फिक्स कर दी या अधिकारियों को ये सुनिश्यत करना होगा कि सर्वे में कोई रुकावट ना आए आदेश दिया गया है वारानसी के जिलाधिकारी वारानसी के एससपी सर्वे में बाधा डालने वालों की पहचान कर एक्शन लेंगे यहां के एड्मिनिस्टेशन को ये इन्फॉर्म किया गया है कि जो भी प्रॉपर सिक्यूरिटी मुहया करानी है इस आदेश को पूरा कराने के लिए वो पूरा कराया जाएगा यानि जो कमिशन का अधूरा काम है वो पूरा कराया जाएगा जो पहला आदेश था कि जिसमें इस बात का जिक्र किया गया था कि अंदर जो वीडियो ग्राफी है वो की जाएगी जहांपर मुस्लिम समुदाय के लोगों ने उनके पक्ष के लोगों ने कोट कमिशनर को अपनी कारवाई करने से रोका था उस पर भी क्लियर कट आदेश कोट की तरब से दे दिया गया है आरोप लगे कि सर्वे टीम को मस्जिद के अंदर काम करने नहीं दिया गया पहले से मुस्लिम पक्ष के लोग मस्जिद में मौजूद थे तो वीडियोग्राफी का विरोध करने लगे अब पोट ने अपने आदेश में ये भी निश्यत कर दिया है कि सर्वे के दौरान कौन-कौन अंदर होगा पोट ने कहा सर्वे टीम के सदसित, प्रुशासन के अधिकारी, ज्यानवापी मस्जिद के कर्मचारियों को छोड़ कर कोई अंदर दाखिल नहीं हो सकता यानि कोई भी नमाजी और बाहरी लोग परिसर में नहीं हो कमिस्नर की जो कारवाई है संपादित करवाये जाए कोई भी बाहरी व्यक्ति कमिस्नर की कारवाई के दौरान उपस्तित नहीं होगा मतलब कि साफ एकी जर्ट सर्वे चलगी टीम याएगी तो उस दौरान सर्वे जो वादीगर होंगे, प्रतिवादीगर होंगे यानि हिंदू पक्त, मुस्लिम पक्त इसके अलावा, जो उनके अधिवक्ता होंगे, वो रहेंगे और साथ-साथ जो कोट कमिस्नर से जुड़े हुए जो लोग हैं, कोट कमिस्नर होंगे वो इस दोरान उपस्तितोंगे इसके अलाबा कोई भी वारी व्यक्ति नहीं होगा अदालत ने आदेश दिया है कि कोर्ट कमिशनर 17 मई को अपनी रिपोर्ट सौपेंगे यानि हर हाल में सर्वे का काम 16 मई तक पूरा करना होगा लोग उमीद जता रहे हैं कि कोर्ट के सक्ष फैसले के बाद अब ज्यानवापी महजिद में सर्वे का काम पूरा होगा दूद का दूद, पानी का पानी होगा पंद कमरे के रहत से साबजनिक हो जाएंगे जो जज हैं इस केस में, जज जिनका नाम है रवी कुमार दिवाकर उन्होंने जब आज कोर्ट में अपना फैसला सुना रहे थे तो कुछ बड़ी एहम बाते कई उन्होंने ये भी काज कहा और ये ब्रेकिंग न्यूज आपको इस वक बता रहे हैं कि उनको अपनी सुरक्षा को लेकर, अपने परिवार की सुरक्षा को लेकर खत्रा महसूस होता है और साथी साथ उन्होंने ये बात भी कहीं कि कहीं न कहीं कुछ लोग एक साधारन से मामले को आसाधारन रूप से इतना तूल दे रहे हैं कि उससे महौल खराब करने की जानभूज कर कोशिश की जा रही है इन सभी बातों को अगर आप देखें तो लगता यही है कुल मिलाके कि कैसे यह जो पूरा मामला है इसमें जिस तरीके से लगातार कुछ लोगों का विरोध रहा कुछ दिक्कते रही उसके बाद से ऐसा महौल बनाने की कोशिश हुई जिस महौल को जज ने आज खुद कहा कि महौल को खराब करने की कोशिश की जा रही है बड़ी बात है और आज इसमें कहीं न कहीं प्रशासन के ओपर भी उन्होंने सवाल उठाते हुए बोला कि प्रशासन लगता नहीं है कि बहुत सीरियस हो इस पूरे मामने को पूरे सर्वे के कारिक्रम को ठीक से कराने के लिए देखिए मैं उस तरफ ख़़ाता ज़र दिखा करते हैं लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूं कि जो स्थानिये लोग हैं स्थानिये लोगों से आपकी थोड़ी बातचीत कराएं और समझें कि इस कोट के फैसले के माइने क्या है भाइसाब आप बिल्कुल सामने हैं गेट नमबर 4 के आज कोट का जो फैसला आया है कुछ नहीं क अब लोग बनारस से हैं आप तो नहीं पर रहते हैं कुछ नहीं कहेंगे यह क्या आपको हिदायद दी यह प्रशासन की तरफ से अपने यह कमाल की बास है अब मैं बाहर की जनता से अगर आपकी बात करानी शुरू करूंगा तो लोग एक के बाद बोलना शुरू करेंगे लेकिन जो बनारस के खास लोग हैं जो यहाई के लोग है आप लोग कहां से हैं कहां से हैं वहीं है तो ग्यान वापी का जो आज कोड में फैसला आया देखा सुना आपने अभी नहीं अभी नहीं सुनें कोड ने बोला है कि अंदर जाके विडियोग्राफिक करवानी बाकि जो भी इशू अब हो जाने आपको क्या लगता है भी या इसके बारे में कुछ नहीं नहीं है तो यहां पर जो कुछ लोग कड़े हुए है और मुझे लग रहा था कि जहां की जनता है उसको इसमें शायद बहुत जाधा इंट्रेस्ट होगा बहुत सारी बाते करने को होंगी आपसे बात कर सकते हैं कि नहीं कर सकते चलिए तो यह देखिए एक बड़ी कमाल की बात है और यह मैं सली भी आपको बताना चाहता हूँ कि बिल्कुल यह गेट नमबर जो चार है उसके सामने की दुकाने हैं तो व्यापार है और व्यापार है तो वहाँ पर इस बात की कोशिश की जाती है कि किसी ना किसी तरह के कंट्रोवर्सी में यानि कि किसी ना किसी तरह की परेशानी में खुद ना पड़ा जाए वो भाई साब सर हिला रहे बात करने को मना कर रहे थे लेकिन सर हिला रहे खड़े इतना डीटेल में ओर्डर आया है कि 8-12 के बीच में ये पुरा सर्वे कराया जाएगा पर जैसे ही ओर्डर आया उसके बाद कहीं न कहीं राजनितिक दलों में हलकों में बड़ी जबर्दस हल चल हुई सब ने कहीं न कहीं इसके उपर अपनी प्रतिक्र रखने की कोशिश करी तो क्या राजनितिक नूरा कुष्टी है इस पे सुन भी जब देखे तो मुझको कोड कुपर विश्वासा और नमः पारवती पते हर हर महादेव हिंदू जनभावना उससे जुड़ा हुआ है क्योंकि आप जब ग्यान भापी पैरिसर को देखेंगे तो आपको सीधे दिखेगा कि यह पुरानिक मंदिर है कानून रिवस्था और शांती बनाये रखने का काम हमारा है और मुझे लगता है सौहार्थ के साथ में अब वहाँ पर सर्वे भी होगा और सभी लोग उससे सुईकार करेंगे सभी धर्मों के लोग और खास करके जो हमारे मुस्लिम समाज के हो वहाँ पर जो कमेटी के और ना किसी सत्ता को गिराने के लिए हो रहा है यह सत्ता के लिए संगर्ष नहीं है यह बैचारी क संगर्ष है कुछ लोगों को सोशल मीडिया पे वाइरल होने की ऐसी सनक सवार है कि उनके लिए अपनी जान की सुरक्षा, औरों की जान की सुरक्षा, नियम, कानून, पुलिस, काइदा, अदालत, किसी का डर नहीं है बस कुछ लोग यही चाते हैं कि सोशल मीडिया पर उनको लाइक्स मिल जाएं, फॉलोवर्स मिल जाएं, उसकी सनक ऐसी है कि कुछ भी कर गुजरने को तैयार है गाजियाबाद से ये स्टोरी जड़ा जो आपके लिए लेकरा रहे हैं, सोशल मीडिया पर अपनी जान को किस तरीके से खत्रे में डाल कर मीडिया और सोशल मीडिया पर सिर्फ थोड़े से वावाही बटोरने के लिए, पॉपिलर होने के लिए, देखिये क्या-क्या तमाशे किये जा रहे हैं ये सोशल मीडिया पर वाइरल होने की सनक है ये सोशल मीडिया पर व्यूद बाने की सनक है ये सनक है महले का स्टार बन जाने की ना जान की परवाह, ना कानून का डर और ना ही कुलिस का खौफ ये जिला घाजियाबाद से आई सबसे सनक भरी तस्वीर है पीच हाईवे पर पहले कार की रफ़तार देखिए उसी रफ़तार में कार के पिछले हिस्से पर बैठे लड़के को देखिए पीछे बैठ कर तेजी से लहराते लाठी को देखिए मौत को न्योता देने वाला गैर कानूनी काम सोशल मीडिया पर रातो रात स्टार बनने का सबसे आसान फर्मूला है स्टन्ट लेकिन यही स्टन्ट कई बार जिंदगी पर भारी पड़ जाती है कई बार पुलिस के लिए चुनोती बन जाती है और कई बार राह चलते लोगों के लिए जान का खत्रा यह वीडियो राजनगर एक्स्टिंशन इलिवेटिड रोड का है अब घाजियाबाद की पुलिस एक्शन में आ गई घाजियाबाद पुलिस के सामने यह ना तो पहला केस है ना ही आखरी लहाज़ा पुलिस कानून का कोड़ा तेजी से बरसा रही है किसी का चालान काटा जा रहा है किसी पर एफायार दर्ज की जा रही है 2022 में अब तक 22 लोगों के चालान कटे हैं पिछले 10 दिन में 4 लोगों के चालान कटे है कई लोगों के खिलाफ एफायार दर्ज हो चुकी है पुलिस ने कई और लोगों को चिन्हित किया है घज्यबाद पुलिस के आंकड़े बताते हैं कि पहले की तूलना में अब स्टंट करने वालों में कमी जरूर आई है लेकिन अभी भी सकती बरतने की जरूरत है गज्यबाद की शिवांगी और बुलेट रानी अब तक 56,000 का चालान भर चुकी है शिवांगी कहती है ना तो उन्हें चालान से डर लगता है और ना ही इस्टंट से फिर सवाल यही यह सब रुकेगा कैसे तो मतलब मैंने वही से देखके और मतलब अच्छा लगने लगा तो करने लगी गज्यबाद पुलिस प्रिशासन के सामने सिर्फ इस्टंट ही चुनोती नहीं है एक चुनोती है चेंसनेचिंगी यह गज्यबाद के इंदिरापुरम की तस्वीर है जहां एक महिला बहुत आराम से अपने घर के बाहर तहल रही है तभी अचानक से पीछे से एक लड़का आता है बगैर किसी शोर शराबे के बुजर्ग महिला के ठीक पीछे पहुँचता है यह सब इतनी जल्दी में होता है कि ना तो बजर्ग महिला कुछ समझ पाती है और ना ही कोई इस वारदात को देख पाता है बजर्ग महिला से बदमाश चेंग जपटकर फरार हो जाता है चेंग सनेचिंग की यह तस्वीर सीसी टीवी में गैद है तो सवाल सिर्फ स्टन्ट का नहीं है सवाल है कि कानून क्या कर रहा है प्रशासन को खुले हम चुनोती देने की हिम्मत लोगों को कहां से मिल रही है हलांकि घाज़यबाद की पुलिस अपनी तरफ से कार्रवाई का भरोसा जरूर दे रही है यह अलग बात है कि अभी भी पुलिस को सखती बरतने की पूरी जरूरत वोही तों के साथ गरो रिपोर्ट टाइम स्टाव नोभर एक बहुती दर्दनाक ब्रेकिंग न्यूस इस वक्त आ रही है जमू कश्मीर से सीधे आपको इस खबर के पास लिये चलते हैं जमू कश्मीर के बढगाम में कश्मीरी पंडित की गोली मार कर हत्या कर दी गई है आतंगवादियों ने राहुल भट नाम के एक व्यक्ती की गोली मार कर हत्या कर दी है राहुल भट को ऑफिस के अंदर गोली मारी गई है बटगाम में तैसीलदार के दफ्तर में ये वारदात की गई है तैसील क्लरक राहुल भट को गोली मार कर मार दिया गया है तैसीलदार के दफ्तर में काम कर देते राहुल आतंगादी संगठन कश्मीर टाइगर ने इस हमले की जिम्मेदारी ली है एक बार फिर से जो और हम देख रहे हैं पिछले कुछ दिनों से कैसे लगातार कोशिश की जा रही है कश्मीर के अंदर एक महौल को बिगाड़ने की जो वहां पर कश्मीरी पंडित हैं या हिंदू हैं जो बाहर से आए वे हैं उनको एक-एक करके टार बड़े सवाल इस पे खड़े होते हैं एक कि क्या फिर से इस तरह की साजिश हो रही है और सुरक्षा के क्या इंतिजाम किये जा रहे हैं कि ऐसे लोगों को उनके सही अंजाम तक पहुचाया जा सके चलिए अब आपको लिए चलते हैं मद्धिप्रदेश शिवरा सिंग चौहान के घर के घिराव की कोशिश की यूध कॉंग्रेस ने और इतनी गर्मी में कम से कम उनके लिए राहत वाली बात ये थी कि उन पे जम कर वाटर कैनन का इस्तमाल किया गया लेकिन एक जबर्दस परदर्शन कम से कम महंगाई के खिलाफ आज कॉंग्रेस का मद्यपरदेश में तिखाई पड़ा महंगाई है कि जीने नहीं देती और इसके खिलाफ बोलो तो पुलिस बोलने नहीं देती इसका ताजा उदाहरान सामने आया है मद्यपरदेश के भोपाल से भोपाल में युवा कॉंग्रेस ने हल्ला बोल युवा शंखनाद नाम से प्रदर्शन शुरू किया तो पहले बैरिकेट्स लगाए गए फिर पुलिस वाले सामने आये फिर भी प्रदर्शन नहीं रुका महंगाई बिरुजगारी के खिलाफ आवास धीमी नहीं हुई तो पानी की तेज धार से प्रदर्शन कारियों को रोकने की कोशिश की गई बाद सिर्थ महंगाई भरकी नहीं थी युवा कॉंग्रेस बिरुजगारी किसानों और आदिवास्यों की हालत को लेकर भी मद्य प्रदेश की सरकार से सवाल पूछ रही है इन्हीं सारे मुद्दों को लेकर भूद कॉंग्रेस के चात्र भोपाल में सियम हाउस को भी घेरना चाह रहे थे लेकिन उससे पहले ही सडक पर कोहराम मच गया घंटों तक ये सब चलता रहा प्रदेश के अंदर युवाओं के बेरोजगार रोजगार को बेचने वाले व्यापम करने वाले अरदीवासियों पर अत्या चार किसान के खतलों के दाम नहीं देने वाले जो किसान, विरोधी, नौजवान, विरोधी सरकार है, इसके खिलाफ संकनाथ किया है, पूरा इस पस्ट है या तो इस बदेश के नौजवानों को रोजगार दो, किसान को फसलों के दाम दो, नीतों की ये खरीदे हुए जनादेश की सरकार के गद्दी छोड़ो मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी की कई मांग है जिसमें नौकरी पढ़ाई और सेनिकों से जुड़े कई मसले है कुरोना काल में न्यूक्त डॉक्टरों की फिर से बहाली हो विद्यार्थियों को फिर से स्कॉलर्शिप मिले मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी लगातार शिवराज से सरकार को घेरने की कोशिश में लेकिन पुलिस इस आवाज को दवाने के लिए तरह तरह के हथकंडे अपना रही है भोपाल में यूथ कॉंग्रेस का प्रदर्शन जरूर खत्म हुआ लेकिन शुवराज सरकार के सामने संकत अभी भी बरकरार है वेरो रिपोर्ट टाइमस नाओ नौभारत चलिए अब रूख करते हैं राजिस्थान का दिक्कत यह है कि राजिस्थान की आजकल जब भी खबर लेकर आते हैं और अब हनुमान गड़ में भी ऐसा ही हुआ दो समुदाय आपस में भिड़ गए काफी देर तक पत्थर बाजी काफी देर तक वहाँ पर इस तरीके की घटनाए होती रही सवाल यह उटता है कि राजिस्थान सरकार क्या इन सब चीजों को लेकर गंभीर नहीं क्योंकि अगर गंभीर होती तो जो बार-बार वह दावे करते हैं कि साजिशन यह हो रहा है तो साजिश को रोकने का जो लोग इस साजिश के पीझे हैं उनको पकड़ने का जिम्मेदारी भी तो अशोक गैलोट सरकार की है और अगर सरकार अपनी जिम्मेदारी से पीछे भाग रही है तो उसका ठीकरा किस पर फोड़ा जाए राजस्थान के हनुमान गड़ में नफरत की आग में जलते दो समुदाए जब आपस में पंडे तो मंजर खुनी हो गया दोनों पक्षों में जम कर पत्थर बाजी हुई मारपीट में कई घायल हो गया हिंदु पक्ष का दावा है कि विश्व हिंदु परिशत के स्थानिय नेता सत्वीर सहारन पर हमले के बाद महौल करवाया विश्व हिंदु परिशत के कारिकरताओं में आक्रोश पहल गया दरसल ये मामला महिलाओं की छिडखानी से जुड़ा है चश्मदीदों के मताबिक कुछ महिलाओं की शिकायत थी लड़कों का एक गुट मंदिर के पास आते जाते महिलाओं को छिड़ता है भप्तियां कस्ता है इस शिकायत के बाद विश्व हिंदु परिशत के अस्थाने नेता सत्वीर सहारन मौके पर पहुँचे जब सत्वीर ने उन योकों से पूछताच की तो उन्होंने जगड़ा शुरू कर दिया और लोहे की रोट से सत्वीर के सिर पर वार कर दिया जिससे वो गंभी रूप से खायल हो गए घटना के बाद बजरंग दल और विश्व हिंदु परिशत के कारेकरताओं ने नोहर रावत सरसड़क को जाम कर दिया आकरोशित कारेकरता प्रशासन के खिलाफ चम कर नारे बाजी करने लगे विएचपी के महानगर अध्यक्ष अनिल शर्मा का आरोप है कि सरकार की तुष्टी करण की नीती की वज़ा से प्रदेश में इस तरह की घटनाय बढ़ती जा रही है और अब पानी सिर के उपर से गुजरने वाला है मुधर आनन फानन में हालाद को सभालने के लिए जिला प्रशासन एक्षिन में आया शहर में पुलस ने फ्लैग मार्च निकाला मौके पर अतरिक्त सुरक्षा बल तैनात किया गया SG, IG, collector समेत अधिकारियों की पूरी फॉज मौके पर पहुंची अफवाहों को रोकने के लिए इलाके में इंटरनेट को बंद कर दिया गया जिला प्रशासन ने अफवाहों से सावधान रहनी के अपील की है गायल वीचपी नेता सहारन का बिकानेर में इलाज चल रहा है पुलिस ने अब तक आठ लोगों को गिरफतार कर लिया है लेकिन बड़ा सवाल ये है राजस्थान में गडबड़ी कौन फैला रहा है एक के बाद एक शहरों में दंगे क्यों हो रहे है पुलिस का खुफिया तंत्र क्या कर रहा है दंगो की साज़िश की खबर पुलिस को पहले क्यों नहीं लगती मुख्यमंत्री कहते हैं इसके पीछे राजनीतिक वज़ा है तो सवाल उठता है कि कौन राजनीति कर रहा है सरकार उसके बारे में जानकारी रखती है तो एक्षिन क्यों नहीं लेती ब्यूर रिपोर्ट टाइमसनाव नवभारत तो बोड़ा सवाल यही है जिम्मेदारी आखरिकार सरकार की बनती है कोई भी इसके पीछे हो सरकार को सक्ती से निपटना जरूर चाहिए चोटा सा ब्रेक इस वक्त ले रहें लोक्तंत्र में वापस आ रहें बहुत सारे खबरे आभी आपके लिए और भी जो यह जो ग्यान व्यापी मस्जिद का विवाद है यह पुराना एक विवाद है पर कुछ लोगों को नए नए विवाद खरने में खड़े करने में भारत में आज कुछ महारत हासिल हो गई ऐसे कुछ लोगों के लिए आज कम से कम इलाबाद हाई कोट की लखनव बेंच ने एक करारी फटकार लगाई है भारत जिनता पार्टी के एक नेता है जिनका नाम है रजनीश सिंग इन्होंने याचिका दायल की थी इलाबाद हाई कोट में लखनव बेंच के साब ने कि ताज महल के 22 दरवाजे खोल कर उसकी जाच की जाए क्योंकि ये भी कह रहे हैं कि ये ताज महल नहीं है तीजो महले है अब इस पर कोट ने उनको जबरदस्त फटकार लगाते हुए उनकी याचिका को खारिज भी किया और साथी साथ कहा कि PIL का जो सिस्टम है उसका दुर्यूपयोग ना करें कोट ने ये भी कहा कि ताज महल पर जाके रिसर्च कीजिए यूनिवरस्टी जाएए पी एच्डी कीजिए रिसर्च में अगर कोई रोक लगाए तो कोट में आईए इतिहास आपके मताबिक नहीं पढ़ा जाएगा ताज महल कब बना था किसने बनवाया था जाकर थोड़ा ग्यान अरजित कर लीजिए हाला कि याचिकर्ता ने हाई कोट के फैसले पर नाखुशी चादता वे कहा है कि वो सुप्रीम कोट जरूर जाएंगे लेकिन कहीं ना कहीं कुछ लोग जो इस तरीके के बयानों को तूल देते हैं और असली युनिवर्स्टी से ज़्यादा जो वाट्साइप के फॉरवर्ड आते हैं वाट्साइप युनिवर्स्टी की बड़ी चर्चा है उन लोगों के लिए कम से कम ये सबक जरूर है पर इस देश के अंदर राजनेतिक माइने हर चीज के होते हैं अब भार्टे जन्ता पार्टी की निता दिया कुमारी ने ताजमहल को लेकर एक नया विवाद छेड़ दिया है उन्होंने कहा है जिस जमीन पर ताजमहल बना है वो जमीन किसी जमाने में उनके पुर्खो की होती थी क्या राजमहल पर कबजा कर शाह जहां ने बनवाया ताजमहल क्या जैपुर राजपरिवार की जमीन पर मुगलों ने अतिक्रमन किया क्या मुम्ताज के मकबरे के 22 बंद कमरों में मंदिर है समरे खोले जाने चाहिए कुछ समरे है जो बंद है कुछ पाठ है ताजमहल का जो बंद है दुनिया जानती है मुगल बादशाह शाह जाहां की महबबत बेगम ममताज महल के निशानी है ताजमहल लेकिन इसके हिंदो मंदिर और तेजो महला होने के दावों के बीच जैपुर राजघराने की राज कुमारी और बीजे पीसानसद दिया कुमारी ने बड़ा दावा किया दिया ने ताजमहल को अपने पुर्वजों का राजमहल करार देते हुए इस पर मुगल बादशाह शाह जहां के कबजे को अवैद ठहराया है उस समय ऐसा कोई लौ नहीं था कि आप उसको अपील कर सकते थे या उसके विरोध में कुछ कर सकते थे तो वो उन्होंने डेफिनेटली वो जैकुर पुर्वर राज परिवार की जमीन थी दिया कह रही हैं जिस जमीन पर ताज महल की इमारत खड़ी है वो उनके पुर्खों की है वहां राज पैलेस था वो मुगल काल में शाह जहां को पसंद आई तो उसे अपने कबजे में ले लिया बदले में मुआपजा भी दिया तब मुगलिया कानून में विरोध की गुंजाईश नहीं थी ऐसे में उनके पुरवजों ने बादशाह के अधिकरहन के खिलाफ आवाज नहीं उठाई मामला इतिहास का है ऐसे में हमने इसे लेकर अली गर्फ मुस्लिम यूनिवरसिती में इतिहास के प्रोफेसर सेद अली नदीम रिजवी से बात की एक तरीका था एक रूल अफ लौ थी उस पीरियत में जब शाजहां ने ये सोचा के दरिया के किनारे वो मुम्ताज बहल का एक मगबरा तयार करवाएंगे तो उन्हों ने पहले वहां दरियाफ्स किया कि यहां कुपर जो ये जमीन है वो किस की और ये पता चला कि एक राजपूत जो उनके कोर्ट में मिर्जा राजा जैसिंग जो उनके बहुत करीबी थे यह वही राजा जैसिंग है जिनोंने शिवाजी को हराया था इस ताइब के लोग जिवाद में और इंग्जेप के पीरियट में जैसिंग शाजहां के पीरियट के काफी सीनियर और बड़े एहम नोबल थे उनसे दर्खास की गई और दर्खास करने के बाद वो जमीन हासिल की गई और वहां कोपर जो भी बनावा था उससे दूगना चीज़ें उनको दी गई और सारे उसके दस्तावेश आजी भी मौजूद है ताज महल पर नया विवाद पैदा क्यों हुआ इसके बंद दर्वाजों को खोलने की मांग को लेकर दायर याचिका में क्या क्या कहा गया इस पर सुनवाई के दौरान कोर्ट ने क्या कहा आपको एक एक करके बताएंगे लेकिन उससे पहले ताज महल वाली याचिका को लेकर जैपुर राज घराने की दिया कुमारी ने जो कहा उसे बहुत ध्यान से सुने अच्छा है कि इन्होंने किसी ने आवाज उठाई और प्रेटिशन फाइल की है उसके लिए कोई भी अगर आवशकता पड़ेगी घस्ता वेगोंगी या कुछ भी तो हमारे मां ट्रस्ट में को दी खाना भी है जो भी डॉक्यमेंट से हम लोग प्रवाइट करेंगी अगर अच्छा लगा तो अच्छा लगा तो अच्छा लगा तो उनके पुर्वाज ही थे जिसके सबूत के तौर पर उनके पोस्ति खाने में दस्तावेज भी मौजूद है क्या वाकई शाह जहा ने जैपुर राजपरिवार की जमीन पर कबजा किया था इसे लेकर इतिहास के किताबों में क्या लिखा है आपको वो भी वताएंगे लेकिन क्या ताज महल के बंद 22 कमरों में वाकई हिंदू देवी देवताओं की मुर्तिया हैं क्या अवैद कबज कुछ मैंने देखा नहीं है लेकिन डेफिनेटली वो जो प्रॉपर्टी थी वो दूकुल हमारे परिवार की थी आपका मानना है कि तोड़ देना चाहिए वाकई यह नहीं कहूंगी इस पर पूरा जो जो उन्होंने का है कि कमरे खोले जाने चाहिए कुछ कमरे है जो बंद है कुछ पार्ट है ताज महल का जो बंद है सील्ड है उसको फोलना चाहिए कि वहां क्या था क्या नहीं था लेकिंगे वो सारे फैक्ट्स तो तभी इस्टैबलेश होगी जबकि एक बार उसकी इंक्वारी होगी और कौट आदेश देगा कि इसको डेफिनेटली इसमें पत खटाने पर विचार कर रही है इस बीच इलहाबाद हाई कोट की लखनव पेंच ने पीजेपी नेता रजनीश सिह की उस याचिका को खरिश कर दिया है जिसमें उन्होंने ताज महल के पंद 22 कमरों की जाच कराने की मांग की थी अब सुप्रीम पोर्ट में जाएगा यानी ताज महल के बंद कमरों का रहस्य कायम है जिसे सामने लाने की पैरोकारी आकरा के इतिहासकार राज किशोर राजे भी करते हैं जबकि एम्यू के प्रोफेसर सेद अली नदीम रिजवी के मताबिक बंद कमरों में ऐसा कुछ भी नहीं है जिस पर संदेह किया जाए ये कमरों के जाने का रास्ता है जिसकों की दर्वाजा इंटों सा लाख और इंटों सा बंद किया गया है ये मुगल पीरिड में ही बंद कर दिया गया था और उसके वाज जब कभी जिरो धार के लिए मरमत के लिए खुला जाता है तो एसाई इसको अपने तरह से खुलती है और आम आदमी की दिवाता कोई दखल नहीं होती वो कमरे हैं और बंद हैं और मेरे ख्याल में अगर कोई चाहता है को उनको खुलवा के देखें आई थिक मोस्ट विलकम क्योंके मैं भी वहाँ जाके बच्पन में देख चुका हूँ अगर किसी और को शौक है वो तो आपकी सेक्यूरिटी के लिए ताज महल के बिल्डिंग की स्टेबिलिटी के लिए उसको बंद करा दिया गया था अगर कोई देखना चाहता है तो उसमें कोट से क्या वो A.S.I. से कहें वो खुलवाएं और देखने जाके ताज महल के बंद कमरों को खोलने के लिए हाई कोट में जो याचिका दाखिल की गई थी उसमें इतिहास की कई किताबों के जरिये ताज महल के तेजो महले यानी हिंदू मंदिर होने का दावा किया गया था याचिका के मताबिक राजा परमर्दी देव ने साल 1212 में तीजो महले मंदिर का निर्माण कराया था जो बात में विरास्ट के तौर पर जैपुर के राजा मान सिंह को मिला इसके बाद इस संपत्ती की देख रेक राजा जै सिंह के पास था याचिका में लिखी बातों की माने तो मुगल बाद शाह शाह जहां ने राजा मान सिंग के इस मंदिर पर कब्जा कर लिया और इसे ताज महल का नाम दे दिया इतिहासकार राज किशोर राजे भी शाह जहां के फर्मान के जरिये ताज महल को जैपुर के राजा जैसिंग की संपत्ती होने का दावा करते हैं जिस याचिका को हाइकोट ने खारिज कर दिया उसमें ताज महल के तेजों महले होने को लेकर बड़े बड़े दावे किये गए थे याचिका में लिखा गया था कि ब्रिटिश यात्री पीटर मुंडी ने मुम्ताज महल की मौत के एक साल के अंदर 1632 में आगरा का दौरा किया था इस दोरान उन्होंने दावा किया कि 1653 में ताज महल का निर्मान पूरा होने से पहले भी उस जगह पर मशूर इमारत थी याचिका में जोहान अलबर्ट के किताब लाइफ इन आगरा का भी हवाला दिया गया है जिन्होंने 1638 में आगरा की यात्रा की लेकिन अपनी किताब में ताज महल के निर्मान का जिक्र तक नहीं किया जबकि ऐसा माना जाता है कि ताज महल का निर्मान 1631 से 1653 तक हुआ था शाह जहां के शहजादे औरंग जेब की एक चिठी के जड़िये भी ताज महल से पहले वहां किसी इमारत के होने के दावे किये जाते हैं जिसकी एक कौपी इतिहासकार राज किसूर राजे भी दिखाते हैं औरंग जेब के खत का तीन किताबों में भी जिक्र किया गया वो किताबे हैं आदाबे अलमगिरी, यादगार नामा और मुरकाए अकबरबादी 1652 के उस खत में औरंग जेब ने अपनी अम्मी मुम्ताज के मकबरे में जगह जगह रिसाओ की बात लिखी थी इमारत की उत्तरी दिशा में तो गुम्बद में दरार तक आने का जिक्र किया था इतिहासकार P.N. ओक ने भी ताज महल पर एक किताब लिखी थी ताज महल दट्रू स्टूर्ट किताब के मुगलों के हमले से काफी पहले इस धाचे का निर्मान हुआ था इस किताब में ताज महल को संस्कृत शब तेजो महाले का अब ध्रंश बताया गया उसके मध्य भाग की बनावट इस तरह की है कि महार सिब मंदिर होने की संभावना है क्योंकि उपर जो उसमा कलस रहता था और ये भी एक किब्दंती चली आ रही है जो कि एक एक बून पानी टपकता था हालागि ये पाने एक एक बून टपकता हुआ नहीं देखा लेकिन पानी तो हमेशा सिबलिंग पर टपकता है लेकिन एम्यू के इतिहासकार मानवेंद्र कुमार पुंडी ताज महल के हिंदू मंदिर ते जो महालय होने के दावे को सही नहीं मानते और मुझे नहीं लगता उनमें मूर्दिया निकलेंगी ताज महल और तेजो महलय विवाद पर शंकराचार स्वामी निश्चलानंद सरस्वती ने जो कहा उसे सुनना भी जरूरी है ताज महल के नाम पर जो कब रादी की गाता है इतिया से बिल्कुल कृत्र मितिया से उसका नाम था तेजो महलय समझगे तेजो महलय था हमारी कृति थी अद्भूत कृति थी उसको किसी और रूप में पर्णत किया गया वह आईति है तत्य नहीं है वह बरवरता का दियोतक है तेजो महलय के रूप में ताज महल का उद्वासन उचित है स्वतंत भारता होना ही चाहिए लेकिन सद्भाव पुलवक समवाद के माध्यम से जितना काम बने उतना अच्छा है तो शंक्राचार ताज महल को प्राचीन शिवालय बता रहे हैं वो भी इसके सबूत के तौर पर जैपुर राजगराने में दस्तावेज मौजूद होने के दावे करते हैं लेकिन इस पर आगरा के लोग क्या कहते हैं वो भी शूद पूरा विश्व जानता है सारा संसार के इस देश को जो ताजमेल रहने दिया जाए और जितने भी सेला नहीं आते हैं केवल ताजमेल देखने के लिए आते हैं तो एक पक्ष ताजमेल को मकबरा ही मानता है जबकि दूसरा पक्ष इसे तेजो महले करार दे रहा है लेकिन सच ये भी है कि 2015 में केंद्र सरकार ने भी साफ कर दिया था कि आगरा में ताजमेल के हिंदू मंदिर होने का कोई सबूत नहीं है ऐसे में अब इस एतिहासिक धरोहर पर विवाद कितना जायज है आप खुद समझे और टै कीजिए आगरा से गरव श्रिवास्तों के साथ ब्योरो रिपोर्ट टाइमसनाव नोभारत